नमश्कर साथियों हमारा आज का जो टापिक है वह है नैशनल बर्ड अफ इंडिया पिकॉक हमारा राश्टर पक्षी मोर इससे पहले कि हम टापिक को शुरू करें तो हम आपको बता दें कि हमने एक सीरीज शुरू की है जितने भी हमारे नैशनल सिंबल से उनके उपर एक ए लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को अवश्य देख लें तो चलिए शुरू करते हैं राश्टर पक्षी मोर बारतिय मोर बारत का राश्टर पक्षी है ये एक अदबुद वा अति सुंदर रंगीन पक्षी है इसके सिर पर पंखे की तरह कलगी आंकों के निच्छे सफेद दबा और लंबी पत्ती दर्धन होती है इस परजाती का नर मादा की तुल्ना में अधिक सुंदर होता है जिसका चमकीला, नीला सीना वे दर्धन होती है और अतिम मनमोक कान से हरे रंग का 200 लंबे पंखो वाला एक गुच्छा होता है मादा जो होती है वो नर से थोड़ी सुंदरे के कारण 12 सरकार ने इसे 26 जनवरी 1963 को राश्ट्र पक्षी गोशित किया है मोर का मूल स्थान दक्षनी और दक्षनी पूर्वी एशिया में है ये मूलता खुले वनू में रहते हैं लेकिन कभी कबार बोजन की तलाश में ये मानव अबादी तक पहुँच जाते हैं जो नीले रंग का मूर है वैब भारत का और भारत के साथ सच्छ श्री लंका का भी राश्ट्र पक्षी है संस्कृत में मूर को मैयूर के नाम से जाना चाहता है अनेक दार्मिक कथाओं में मूर को बहुत उंचा स्थान दिया गया है महा कवी कालिदास जी के जो महा कावे मेक दूद है उसमें वो मूर को बहुत उंचा स्थान दिया है उन्होंने और परसिद समराट चंदर गुपत जो मूरे हैं उनके रज्य में जो सिक्के चला करते थे उन सिक्कों पर भी जो चिन जो निशान था वैं मोर का हुआ करता था वर्शा रिदू में जब मोर पूरी मस्ती में नाजता है तो उसके कुछ पंक तूट जाते हैं वैसे भी साल में एक बार अगस्त के महिने में मोर के सबी पंक जो हैं वो सारे जड़ जाते हैं गिर जाते हैं और गर्मिया जब आती हैं और गर्मिया आने से पहले ही फिर से उसके ने जो पंक हैं वो निकल आते हैं। मुख्यता मोर जो है वो नीले रंग में पाया जाता है प्रन्तु ये सफेद हरे और जामनी रंग का भी होता है इसकी उम्र 25 से 30 वर्ष तक होती है और मैं आपको बता दूँ कि जो मोर है वैं गोंसला नहीं बनाता ये जमीन पर भूमी पर कोई स्वरक्षित स्थान देकर वह ब्लू पीफाउल या फिर पीकॉक भी कहते है क्या आपने कभी जो मोर है वो कहीं देखा है कहां देखा है नीचे कमेंट बाक्स पर जरूर लिखे और बताएं वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें थैंक्यू जैहिन जैबार